इस साल 2022 का हज होने जा रहा है। हम कर्नाटक स्टेट Hajj कमेटी की ओर से अभी जो है ट्रेनिंग प्रोग्राम रखा गया है, जो आठ डिवीज़न है, जो आठ डिवीज़न के अंदर हर डिवीज़न में हमने चार चार डिस्ट्रिक्ट को जोड़ा है। ये ट्रेनिंग पिछले जो हमारे जो ट्रेनर्स हैं, बॉम्बे में जो दो दिन का ट्रेनिंग हुआ है, वो ट्रेनिंग लेके आए हैं और सऊदी अरब में जिस प्रेजेंट जो हालात है, उस हालात को देखते हुए भी उन्होंने ट्रेनिंग देंगे। तो हमने 21 तारीख से पहला जो स्टार्ट किए हैं ट्रेनिंग शिमोगा में, शिमोगा, हासन और चिकमंगलूर, ये तीन डिस्ट्रिक्ट का programme Muslim hostel near Veerabhadreshwara talkies Shivamogga में होगा, जहां एक दिन का ट्रेनिंग रहेगा। दूसरा बाईस तारीख को हुबली में, हुबली, हावेरी, गदक, बेलगाम और नॉर्थ कर्नाटका, इसका ट्रेनिंग प्रोग्राम हुबली के अंदर नेहरू डिग्री कॉलेज हुबली में होगा बाईस मई को।
बाईस मई।
तेईस मई को, तेईस तारीख के दिन विजयपुर, बीजापुर में होगा, जहां बीजापुर और बागलकोट, वहां अंजुमन आर्ट्स साइंस और कॉमर्स कॉलेज, उस कॉलेज के अंदर वहाँ पे हाजियों को ट्रेनिंग दी जाएगी। उसके साथ साथ 24 तारीख को दो ट्रेनिंग प्रोग्राम है, एक मंगलूर में है जो दक्षिण कन्नड़ा, उडुपी और कुड़क, ये तीन का वहाँ के अदक कम्युनिटी हॉल जहाँ बालकपल्ली में रखा गया है, वो जो ट्वेंटी फोर्थ के दिन होगा। और twenty fifth, twenty six, twenty fifth, twenty six का कलबुर्गी, गुलबर्गा में रखा गया है। वहाँ पे गुलबर्गे के अंदर जो है बीदर, गुलबर्गा, यादगीर, रायचूर, कोप्पल एंड बल्लारी, ये इतने डिस्ट्रिक्ट को हमने जोड़ा है वहाँ पे, जो Mughal function hall, ring road, Sultan Chowk, Gulbarga में होगा। और ट्वेंटी सिक्स के दिन, जैसा कि मैं बोला दो दिन है, ट्वेंटी सिक्स का मैसूर में भी है हमारा प्रोग्राम, आर के पैलेस में, मैसूर, मंड्या और चामराजनगर, ये जो है तीन डिस्ट्रिक्ट मैसूर में होंगे। ट्वेंटी एट और ट्वेंटी नाइन बैंगलोर जो हज भवन में होगा। ट्वेंटी एट और ट्वेंटी नाइन्थ को अल्हम्दुलिल्लाह बैंगलोर के हज भवन में होगा, मैसूर, मंडिया और चामराजनगर के। यहाँ पे ट्रेनिंग दो दिन की दी जाएगी और यहाँ के बहुत से उलमा इकराम भी उस हमारे ट्रेनिंग प्रोग्राम में शामिल होंगे। और लास्ट का जो प्रोग्राम है तीस तारीख को दावणगिरा में है, दावणगिरा और चित्रदुर्गा जो Rajmahal community hall compound K R road Davanagere में है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमने तैयारी की है कि 2022 के हज के लिए जितने भी हमारे हाजी जो सिलेक्शन में हैं और कुछ हाजी वेटिंग में भी कंफर्म हो रहा है, तो लगभग मैं समझता हूँ तीन हज़ार के आसपास हाजी हमारे इंशाल्लाह कर्नाटक स्टेट से रवाना होंगे। और पिछले बार भी मैंने बताया था कि हमारे कर्नाटक स्टेट से पूरे डिस्ट्रिक्ट के हाजी और इंक्लूडिंग चित्तूर के हाजी बेंगलोर एयरपोर्ट से रवाना होंगे, क्योंकि पिछली बार हमारे दो साल पहले जो कोविड की महामारी से पहले जैसा कि बीदर, गुलबर्गा, रायचूर वो हैदराबाद एयरपोर्ट से गए थे, बेलगाम के गोवा एयरपोर्ट से गए थे, मंगलूर के जो है मंगलूर एयरपोर्ट से गए थे। तो इस वक्त हालात के मुताबिक टर्मिनल ने सऊदी इंडियन गवर्नमेंट ने कम करने से हमें पूरे हाजी को बेंगलोर एयरपोर्ट से भेजाना है। तो इंशाल्लाह हमें वो भी डेट कंफर्म हुई है। इंशाल्लाह इस ट्रेनिंग के बाद में वैक्सीनेशन प्रोग्राम होगा। वैक्सीनेशन के बाद इंशाल्लाह ट्रेनिंग हमारे हाजी को रवाना करने की तैयारी रहेंगे।
कितने हाजी जा रहे हैं सर?
अभी 2700 हमें पहले कोटे में मिला था और हमें 30 परसेंट कुछ एक्स्ट्रा दिया जा रहा है, तो लगभग 3000 के आसपास हमारे हाजी कर्नाटक स्टेट से।
पहली फ़्लाइट कब है?
फर्स्ट फ्लाइट अभी हमें शेड्यूल मिला है, नौ तारीख को फर्स्ट फ्लाइट रहेगी और नौ नेक्स्ट मंथ नौ नौ जून को हमारी पहली फ़्लाइट यहाँ से उड़ेगी और हम आठ जून को इंशाल्लाह यहाँ पे इनाग्रेशन फंक्शन रखेंगे, जिसमें कर्नाटक स्टेट के सीएम जनाब बसवराज बोम्मई साहब और हमारे केंद्र मंत्री जनाब मुख्तार अब्बास नकवी साहब और हमारे जो सीईओ हैं जो government of India Hajj committee Yaqub साहब और तमाम यहाँ के हमारे माइनॉरिटी वेलफेयर वफ़ के मिनिस्टर शशिकला जोले जी, एमपी, तमाम एमएलए मिनिस्टर्स वगैरह इस कार्यक्रम में शामिल होंगे। मैं हाजियों से जो इसका भी सिलेक्शन हुआ है और जो भी वेटिंग में जिसका भी कंफर्म हुआ है, मैं उन तमाम लोगों से इस बात की गुजारिश करता हूँ कि आप ट्रेनिंग प्रोग्राम अटेंड कीजिए और ट्रेनिंग प्रोग्राम का आप फ़ायदा उठाइए। और ट्रेनिंग आपको बहुत कंपलसरी है, क्योंकि अभी तो पिछले जो दो साल से कोविड की महामारी थी उसकी वजह से भी काफ़ी दिक्कतें, हेल्थ प्रॉब्लम्स आया। तो अब जो ट्रेनिंग देने वाले हैं वो ट्रेनिंग आप लोग को लेना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वक्त के हिसाब से, हालात के हिसाब से आपको ट्रेनिंग दी जाएगी, कैसे आपको हज करना है, कैसे आपको कहाँ कहाँ रुकना है, किस तरह आपको रहना है, खाने पीने की आपको तमाम चीज़ें उस हज ट्रेनिंग कैंप में बताया जाता है। मैं बढ़िया मेहरबानी करके तमाम हाजियों को से रिक्वेस्ट करता हूँ, गुजारिश करता हूँ कि आप इस कैंप में आइए, ट्रेनिंग लीजिए और इंशाल्लाह आने वाले दिन में आप अपनी हेल्थ फिट रखिए, क्योंकि कोविड की महामारी की वजह से काफ़ी प्रॉब्लम आ चुके हैं। तो हमारी एक ही गुजारिश है कि हाजियों से आप अपने हेल्थ का ख्याल रखिए और ट्रेनिंग प्रोग्राम अटेंड कीजिए। आने वाले दिन में वैक्सीनेशन प्रोग्राम है, आप वैक्सीन लीजिए, पोलो ड्रॉप्स डालते हैं, पोलो ड्रॉप्स लीजिए। तो जहाँ सऊदी गवर्नमेंट और इंडियन गवर्नमेंट, हमारे स्टेट गवर्नमेंट जो आपको गाइडलाइंस दे रही है, आप बड़ा मेहरबानी करके उसको फॉलो कीजिए।